हमें पार्लियामेंट में पहले ही पता था कि क्योंकि बाकी चीज़ों में फेल हो गए हैं कि ये कोई ना कोई ऐसा काम करेंगे, पाकिस्तान के साथ थोड़ी सी जंग करेंगे कश्मीर में, जिससे कि ये एक ऐसा अवतार बन जाएगा कि इसके बजाय हिंदुस्तान बच ही नहीं सकता। टोटल इलेक्शन के लिए ये सर्जिकल स्ट्राइक जो की गई थी उसी के लिए थी।
मुझे लगता है कि फारूक अब्दुल्ला साहब पर उम्र का असर हुआ है, वरना शहीदों जवानों के प्रति इस तरह की भाषा बोलना पूरी सेना का अपमान है। जिस तरह के स्पेस के अंदर हमारे वैज्ञानिकों ने कमाल दिखाए हैं, मैं स्वीकार करता हूं ये एक या दो दिन का काम नहीं है, ना एक या दो दिन का करिश्मा है। ये पहली अब की सभी मिलीजुली सरकारों की और वैज्ञानिकों की संयुक्त उपलब्धि है।
फारूक अब्दुल्ला ने पुलवामा अटैक पर सवाल खड़े किया। उन्होंने कहा कि कितने सिपाही हिंदुस्तान के शहीद हुए छत्तीसगढ़ में, क्या मोदी जी वहां गए, उन पर फूल चढ़ाए, मगर वो 40 लोग सीआरपीएफ के शहीद हो गए, उसका भी मुझे शक है।
देखिए, फारूक अब्दुल्ला साहब जो नेशनल कांग्रेस और चीफ मिनिस्टर रहे हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहे हैं, अब, अब मेरे ख्याल सीज़न क्या है ये? जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने कहा था election season is a season of madness. मतलब जो लोग बोलते हैं वो अपने वोट के लिए कुछ भी बोल देते हैं। इंग्लिश में तो कहते हैं मैडनेस, लेकिन ये बिल्कुल प्रिपोस्टरस कहेंगे इंग्लिश में कि कैसे ऐसा बोल दिया। पूरी दुनिया को पता है पुलवामा में क्या हुआ। अब छत्तीसगढ़ में जो हुआ वो इंटरनल हुआ, और ये है कि अब कश्मीर में इन्होंने स्टेटमेंट बनाई है जहां के लोग कोशिश कर रहे हैं कि कितना भी डाउट लगाओ क्या हुआ, क्योंकि हमारा एक अंदरूनी, अ, आदमी, अ, जैश ए मोहम्मद के लिए काम करता हुआ 40 सीआरपीएफ जिनकी बॉडीज पता चल गई, उनके परिवार को पता चल गया। लेकिन फारूक अब्दुल्ला अब इलेक्शन मूड में है। पूरी दुनिया में ऐसी स्टेटमेंट्स आ रही हैं कि वो सही नहीं है, लेकिन इलेक्शन के लिए भड़काना पड़ता है अपनी वोट के लिए। तो फारूक अब्दुल्ला साहब शायद ये किया है और उनको पता है कि मीडिया मिल जाएगी उनको, अब मीडिया पे यही आ रहा है। हाँ, एयर चीफ साहब जो हैं वो जो हुआ बालाकोट में उनको पूरा सबूत मिला होगा, लेकिन हमें बता नहीं रहे। और पाकिस्तान जो है अब जर्नलिस्ट ले गया उधर और दिखाया कि कुछ नहीं हुआ। और उसके बाद एक दिन के पश्चात हमारा एक मिग 21 गिर गया है और अभिनंदन विंग कमांडर गिरे, वापस आ गए भारत में। उनका एक एफ़ सिक्सटीन, दो एफ़ सिक्सटीन कितने पायलट बता ही नहीं रहे। तो पाकिस्तान जो बोल रहा है वो कंफ्यूज करना चाह रहा है पूरी दुनिया को। तो यही एयर चीफ ने बोला, it is blowing in their own face in the wind. उनके मुंह पे ये गालियां आ रही हैं जो वो झूठ बोले जा रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान भी यही करता रहेगा और हमको सहना पड़ेगा, क्योंकि रूल्स ऑफ एंगेजमेंट नहीं था, नहीं तो हमारी एयरफोर्स उनकी एयरफोर्स को ठोक सकती है, लेकिन रूल्स ऑफ एंगेजमेंट नहीं था। और धनोआ साहब जो हमारे एयर चीफ है उनको पक्का पता था बॉर्डर क्रॉस नहीं करने वाले थे हमारे हवाई जहाज, लेकिन अभिनंदन साहब ने अपनी मिसाइल फायर करके एफ ट्वेंटी सिक्सटीन गिरा दिया। हाँ, अगर जो ऐसा हुआ है कि जम्मू श्रीनगर हाईवे जहाँ ट्रैफिक बहुत होता है, देखिए पुलवामा का अटैक भी वहाँ <laughs> 2500 बीएसएफ के जवान जा रहे थे, तो टारगेट आसान हो जाता है रास्ते पे। और वहाँ जो है कुलगाम, कुपवाड़ा वगैरह डिस्ट्रिक्ट में वहाँ टेररिस्ट बने हुए हैं, जैश ए मोहम्मद, लश्कर तैयबा और अंदरूनी टेररिस्ट बने हुए हैं। तो अगर जो ऐसा हुआ है, उन्होंने शायद एक सीआरपीएफ वाहन के पास कुछ कार में एक्सप्लोजन किया, जैसे पुलवामा में भी एक गाड़ी में बारूद भरा के जो कहते हैं वहां से आया था पाकिस्तान से आरडीएक्स, उन्होंने एक्सप्लोड कर दिया। तो अब ये ऐसी कोशिश कर रहे हैं हाईवे पे अटैक होंगे, हाईवे हम बंद नहीं कर सकते।